पंचायत ठेहड़ के गतला में होने जा रहा है जिले का सबसे बड़ा टूर्नामेंट। under 14 के साथ ओपन कबड्डी और वॉलीबॉल के खिलाड़ी दिखाएंगे अपना दमखम। कयालू बाबा स्पोर्ट्स कमेटी ने दी जानकारी, कहा युवा पीढ़ी को नशे से दूर रखने के लिए प्रदान किया जाता है स्पोर्ट्स मंच। विजेता तथा उप विजेता टीमों को ट्रॉफी के साथ नगद राशि देकर किया जाएगा सम्मानित। 3 दिनों तक चलेगी खेल प्रतियोगिता। नमस्कार, आप देख रहे हैं RK Himachal news. मैं रमन राणा हाजिर हूं दिन भर के कुछ ताजा अपडेट के साथ। जहां एक तरफ नशे का प्रचलन युवा पीढ़ी को अपनी जकड़ में ले रहा है, तो दूसरी तरफ स्पोर्ट्स क्लब तथा समाज सेवी संस्थाओं द्वारा युवाओं को नशे से दूर रखने का भरपूर प्रयास करते हुए भिन्न भिन्न खेलों के जरिए युवा पीढ़ी को बेहतरीन मंच प्रदान कर प्रोत्साहित भी किया जा रहा है, जिसमें युवाओं को नशे से दूर रखने के साथ साथ अपना हुनर दिखाने का भी मौका मिलता है। आपको जानकारी दे दें कि विधानसभा नूरपुर पंचायत ठेहड़ गतला स्पोर्ट्स कमेटी अपना 6वां टूर्नामेंट आयोजित करवाने जा रही है, जिसमें कबड्डी under 14 तथा ओपन और इसके साथ वॉलीबॉल की ओपन टीमों के युवा खिलाड़ी अपना दमखम दिखाएंगे। स्पोर्ट्स क्लब गतला ने जानकारी देते हुए बताया कि 3 नवंबर से कमेटी अपना 6वां टूर्नामेंट आयोजित करवाने जा रही है, जिसमें कबड्डी की under 14 तथा ओपन स्तर की प्रतियोगिता करवाई जाएगी। उन्होंने कहा कि under 14 की प्रतियोगिता 3 नवंबर को होगी, जिसमें खिलाड़ियों की 2010 की जन्मतिथि स्वीकार की जाएगी, जिसके लिए खिलाड़ियों को आधार कार्ड के अलावा कोई वैध जन्म प्रमाण पत्र साथ में दिखाना होगा तथा आधार कार्ड की सत्यता स्कैन कर जांच की जाएगी। उन्होंने कहा कि अगर कोई खिलाड़ी उम्र सीमा में गड़बड़ करता पाया जाता है तो उसकी पूरी टीम डिस्क्वालीफाई कर दी जाएगी। स्पोर्ट्स कमेटी ने कहा कि विजेता तथा उपविजेता टीम को चमचमाती ट्रॉफी के साथ 6100 रुपए तथा 5100 रुपए की नगद राशि के साथ सम्मानित किया जाएगा। साथ में रजिस्ट्रेशन करवाने के लिए प्रत्येक टीम से 500 रुपए एंट्री फीस ली जाएगी। कमेटी के सदस्यों ने जानकारी देते हुए बताया कि इसके साथ ही 4 नवंबर को कबड्डी का ओपन टूर्नामेंट करवाया जाएगा, जिसमें प्रत्येक टीम से 1000 रुपए एंट्री फीस ली जाएगी तथा विजेता और उपविजेता टीम को ट्रॉफी के साथ 31,000 तथा 21,000 की नगद राशि के साथ सम्मानित किया जाएगा। इसके अलावा 5 नवंबर को वॉलीबॉल का ओपन टूर्नामेंट करवाया जाएगा, जिसमें सभी टीमों की एंट्री फीस 1000 तथा विजेता और उपविजेता टीमों को 31,000 और 21,000 की नगद राशि के साथ ट्रॉफी भी प्रदान की जाएगी। स्पोर्ट्स कमेटी ने जानकारी देते हुए बताया कि कमेटी सदस्यों के अलावा स्थानीय निवासियों के सहयोग तथा कयालू बाबा जी महाराज के आशीर्वाद से इस बार ये टूर्नामेंट जिले का सबसे बड़ा टूर्नामेंट आयोजित होने जा रहा है, जिसमें लगभग 1,15,000 से भी ज्यादा के इनाम खिलाड़ियों में वितरित किए जाएंगे। उन्होंने जानकारी देते हुए बताया कि सभी इच्छुक टीमें 1 नवंबर तक अपना रजिस्ट्रेशन करवा सकती हैं, जिसके लिए मोबाइल नंबर 9816835711 अथवा 9816756528 पर संपर्क कर सकते हैं। उन्होंने कहा कि इसके अलावा सभी टीमों को सुबह 9 बजे ग्राउंड में पहुंचना होगा। देरी से आने वाली टीम को डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा तथा रेफरी का निर्णय ही अंतिम निर्णय माना जाएगा। इसके अलावा खिलाड़ियों के खाने पीने का प्रबंध कमेटी द्वारा किया जाएगा।
कैलू बाबा जी महाराज की जय। आप सभी को ये जानकर खुशी होगी कि गांव गतला पंचायत ठेहड़ में नशे के खिलाफ अभियान चलाया गया है। संघर्ष समिति गांव गतला के द्वारा, जो पिछले 6 वर्षों से लगातार टूर्नामेंट करवाती है, इस वर्ष भी टूर्नामेंट का आयोजन किया गया है। 3 दिन जो है वो टूर्नामेंट चलेंगे। दिनांक 3 नवंबर, 4 नवंबर और 5 नवंबर 2024 तक ये टूर्नामेंट जो है कैलू बाबा के प्रांगण में ही होंगे। इस इनाम की कुल राशि जो है 1,15,000 रहेगी। दिनांक 3 नवंबर 2024 को बच्चों का टूर्नामेंट, 14 नवंबर जो under 14 इयर्स जो विनर जो है 6100 रुपया और रनरअप को 5100 रुपया दिया जाएगा। इसी तरह 4 नवंबर 2024 को कबड्डी का ओपन टूर्नामेंट होगा, जिसमें विनर को 31,000 रुपया और रनर अप को 21,000 रुपया दिया जाएगा। 5 नवंबर 2024 को वॉलीबॉल का ओपन टूर्नामेंट होगा, जिसमें विनर को 31,000 रुपया और रनर अप को 21,000 रुपया प्रदान किया जाएगा। अधिक जानकारी के लिए आप 981616835711 से भी संपर्क कर सकते हैं। मैं सोहन सिंह कैलू बाबा संघर्ष समिति की तरफ से आप सभी को सादर आमंत्रित करता हूं। धन्यवाद। जय बाबा कैलू जी महाराज की जय।
किसान साथियों, कम लागत में भरपूर उत्पादन के लिए बुआई या रोपाई से पहले इफ्को नैनो डीएपी से बीज और पौध का शोधन जरूर करें। गेहूं, मक्का जैसी फसलों के लिए 1 किलो बीज को 5 ml nano DAP से उपचारित करें। रोपाई वाली फसलों की पौध को 1 लीटर पानी में 5 ml nano DAP से जड़ शोधन करें। आलू गन्ने के लिए 15 लीटर की टंकी में 75 ml nano DAP मिलाकर बीज शोधन करें। नैनो डीएपी की ताकत से लहलहा उठेंगी फसलें।